नमस्कार, मैं प्रिया। आज बाईस मई खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में कोरोना संक्रमण दर में आई कमी। Bihar ग्रामीण डाक सेवक के पदों के लिए आवेदन भरने का आखिरी है मौका। बालू की अवैध धंधे पर पीएचक्यू ने दी सफाई। बारहवीं के छात्रों के लिए बनाई जा रही है ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट की योजना। अब चले बढ़ते हैं Bihar की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में Covid-19 के मिले 5000 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में पांच हजार एक सौ चौवन मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या उनचास हजार तीन सौ ग्यारह पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में एक सौ तीस, Arwal में सत्ताईस, औरंगाबाद में छियानवे, बांका में छियासठ, बेगूसराय में एक सौ निन्यानवे, Bhagalpur में एक सौ इकतालीस, भोजपुर में चौबीस, बक्सर में अड़तीस, दरभंगा में तीन सौ छिहत्तर, east Champaran में एक सौ सत्रह, Gaya में एक सौ पचासी, Gopalganj में दो सौ उनतीस, jamui में तैंतीस, jehanabad में अठारह, katihar में एक सौ तिहत्तर, khagaria में बयासी, kishanganj में एक सौ इक्कीस, lakhisarai में पच्चीस, madhepura में सतासी, madhubani में एक सौ चौहत्तर, मुंगेर में एक सौ सत्रह, muzaffarpur में दो सौ उनसठ, nalanda में एक सौ उनतीस, nawada में सैंतीस, Patna में नौ सौ इक्यासी, purnea में एक सौ इकहत्तर, rohtas में पच्चीस, saharsa में एक सौ उनचास, samastipur में एक सौ चौरानवे, saran में सतहत्तर, shiekhpura में सत्रह, sheohar में पचहत्तर, sitamarhi में पचासी, siwan में एक सौ पैंतीस, supaul में एक सौ इक्कीस, vaishali में एक सौ सोलह, West Champaran में नवासी मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही छत्तीस ऐसे मामले सामने आए हैं जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए। वहीं Bihar में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर दस हजार एक सौ इक्यावन मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं, जिसके बाद बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख पच्चीस हजार ग्यारह सैंपल की जांच की गई थी। Bihar के सभी जिलों में अलग अलग केंद्रों पर खरीफ फसल के लिए मिलेगी बीज। Bihar के सभी अड़तीस जिलों में चार सौ पंचानवे केंद्रों पर किसानों को खरीफ फसल के लिए बीज मुहैया करवाई जाएगी, जिसके तहत कृषि विभाग और बीज निगम द्वारा अड़तीस जिलों के करीब पाँच सौ केंद्रों पर ऑनलाइन आवेदन करने वाले सवा लाख किसानों को बारह हजार सात सौ बारह क्विंटल बीज उपलब्ध कराया जाएगा, जिसके बाद ऑनलाइन आवेदन करने वाले किसान निबंधित मोबाइल नंबर पर प्राप्त ओटीपी के जरिए अनुदानित दर पर बीज प्राप्त कर सकते हैं। कृषि विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार धान चालीस से बयालीस रुपए प्रति किलो, संकर मक्का एक सौ बीस रुपए प्रति किलो, अरहर एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस रुपए प्रति किलो, सोयाबीन संतानवे से एक सौ दस रुपए प्रति किलो, उड़द एक सौ पच्चीस रुपए प्रति किलो, मड़ुआ पंचानवे रुपए प्रति किलो, बाजरा पैंसठ रुपए प्रति किलो, तिल एक सौ पचहत्तर रुपए प्रति किलो की दर से किसानों को मुहैया करवाए जाएंगे। Bihar को डब्ल्यू एच ओ ने सौ ऑक्सीजन कंसंट्रेटर और रिकेट इंडिया ने दिए पांच लाख डिटॉल साबुन। Covid-19 के इस मुश्किल घड़ी में Bihar को मदद का हाथ मिला है, जिसके तहत Bihar को डब्ल्यू एच ओ की तरफ से सौ ऑक्सीजन कंसंट्रेटर माइनस बीस डिग्री सेंटीग्रेड से पचास डिग्री सेंटीग्रेड पर काम करने वाले बारह मरीज क्षमता वाले दो और छह मरीज क्षमता वाले तीन उच्च स्तरीय टेंट के साथ एक लाख पच्चीस हजार मास्क का सहयोग के रूप में दिया गया है, जिसकी जानकारी स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने दी है। इसके साथ ही रिकेट इंडिया के सहयोग से पांच लाख डिटॉल साबुन और तीन लाख मास्क भी दिया गया है, जिसे राज्य के विभिन्न अस्पतालों और स्वास्थ्य केंद्र पर भेजा जाएगा। इसे Covid-19 के समय संक्रमण पर काबू पाने में विभाग को काफी हद तक सहयोग मिलेगा।
ग्रामीण डाक सेवक के चार पदों के लिए जल्दी करें आवेदन। नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए अहम सूचना। इंडिया पोस्ट ने Bihar और महाराष्ट्र में ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस के चार पदों पर आवेदन मांगे हैं, जिसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 26 मई निर्धारित की गई है। नोटिफिकेशन के मुताबिक Bihar में ग्रामीण डाक सेवक के कुल पदों की संख्या उन्नीस सौ चालीस है। इसमें अनरिजर्व कैटेगरी के 903, ईडब्ल्यूएस के 146, ओबीसी के 510, एससी के दो सौ चौरानवे, एसटी के 45 और दिव्यांग कैटेगरी के 42 पद हैं। महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ कुल पदों की संख्या 2428 है। इनमें अनरिजर्व कैटेगरी के 1105, ईडब्ल्यूएस के 146, ओबीसी के 565, एससी के एक सौ इक्यानवे, एसटी के 244 और दिव्यांग कैटेगरी के 77 पद है, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया 27 अप्रैल से शुरू कर दी गई थी। जिसके साथ ही जिन अभ्यर्थियों ने अब तक आवेदन नहीं भरे हैं और जो आवेदन करने के इच्छुक है वो आधिकारिक वेबसाइट www.indiapost.gov.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। निजी अस्पतालों में रेमडेसिविर इंजेक्शन की बढ़ी मांग। जहां एक तरफ सरकारी अस्पतालों में रेमडेसिविर इंजेक्शन के इस्तेमाल को कम करने की बात कही गई है, वहीं दूसरी तरफ निजी अस्पतालों में इस इंजेक्शन की मांग काफी ज्यादा बढ़ गई है। यही कारण है कि अब सरकार ने निजी अस्पतालों में Covid-19 का इलाज करवा रहे मरीजों की संख्या बढ़ता देखकर इस इंजेक्शन की मात्रा को निजी अस्पताल में ज्यादा से ज्यादा मुहैया करवाने की पहल शुरू कर दी है, जिसके तहत टेस्ट उम्मीदवारों के स्कोर पर बेहतर क्लियरिटी लाने में मदद करेगा। इसी क्रम में स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार जिलों को इस इंजेक्शन में पचपन हजार वायल का आवंटन भी स्वीकृत किया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि यह व्यवस्था बनाई गई कि निजी अस्पतालों का सत्तर फीसदी और सरकारी अस्पतालों को रेमडेसिविर का तीस फीसदी हिस्सा दिया जाएगा। खेती में नए प्रयोग करने वाले किसानों की अब छपेगी किताब। किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए सरकार ने एक नई पहल की शुरुआत की है, जिसके तहत अब ऐसे किसानों की किताब छपने वाली है जिन्होंने खेती में नए नए आविष्कार किए हैं। कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने आत्मा योजना की वर्चुअल समीक्षा के दौरान यह निर्देश दिया है, जिसके तहत जिले के अंदर नवाचार करने वाले प्रगतिशील किसानों को रोल मॉडल के रूप में पहचान कर उसकी डॉक्यूमेंट्री तैयार करवाने का निर्देश जारी किया गया है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे जगजीवन राम की। जगजीवन राम का जन्म Bihar के आरा जिले में चंदवा में भारतीय जाति व्यवस्था की चमार जाति में हुआ था। उनका एक बड़ा भाई संतलाल और तीन बहनें थीं। उनके पिता सोभीराम पेशावर में तैनात ब्रिटिश भारतीय सेना के साथ थे, लेकिन बाद में कुछ मतभेदों के कारण इस्तीफा दे दिया और उनके पैतृक गांव चंदवा में खेती की जमीन खरीदी और वहीं बस गए। जगजीवन राम, जिन्हें बाबूजी के नाम से जाना जाता है, वो एक भारतीय स्वतंत्रता कार्यकर्ता और Bihar के राजनीतिज्ञ थे। उन्नीस सौ पैंतीस में अछूतों के लिए समानता प्राप्त करने के लिए समर्पित संगठन All India Depressed Classes League की नींव में उनका महत्वपूर्ण योगदान था और उन्नीस सौ सैंतीस में Bihar विधानसभा के लिए चुने गए, जिसके बाद उन्होंने ग्रामीण श्रमिक क्यू ने दी सफाई। बालू के अवैध धंधे को लेकर पुलिस की भूमिका पर लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं। वहीं इस मामले को लेकर पीएचक्यू ने भी अब अपनी सफाई जारी की है, जिसके तहत पुलिस मुख्यालय का दावा है कि यह कार्रवाई एक मई से जारी की जा रही है। पुलिस मुख्यालय ने कहा है कि Patna, rohtas, kaimur, भोजपुर, औरंगाबाद एवं saran के बालू घाटों पर अवैध उत्खनन, भंडारण एवं परिवहन के खिलाफ आवश्यक कार्रवाई की जा रही है। पुलिस मुख्यालय ने कहा है कि एक मई से लेकर बीस मई तक Patna के विभिन्न थानों में सात, rohtas में और चौवालीस, kaimur में सोलह, भोजपुर में चौंतीस, औरंगाबाद में और चौबीस एवं saran में तीस कांड यानी कि कुल एक सौ पचपन केस दर्ज किए गए हैं। इनमें एक सौ साठ को गिरफ्तार किया गया है, जबकि सात सौ तेईस वाहनों को जब्त किया गया है। दो लाख नब्बे हजार पच्चीस घन फीट अवैध बालू की बरामदगी हुई है। आपको बता दें, खान एवं भूतत्व विभाग के प्रधान सचिव ने सत्रह मई को डीजीपी को पत्र लिखकर जानकारी दी थी कि बालू की अवैध खनन में स्थानीय थाना की मिलीभगत की बात सामने आ रही है। बारहवीं के स्टूडेंट्स के लिए बनाई जा रही है ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट की योजना। छात्रों की सहूलियत को ध्यान में रखते हुए सीबीएसई एफिलिएटेड स्कूल बारहवीं के छात्रों के लिए ऑनलाइन प्रैक्टिस की योजना पर काम कर रहा है। ऐसा करने से पीछे स्कूलों का कहना है कि टेस्ट स्टूडेंट्स को बेहतर अंक दिलाने में मददगार होगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक की अध्यक्षता में विभिन्न राज्यों के शिक्षा सचिवों के साथ समीक्षा बैठक आयोजित की गई थी। इस बैठक में कई मुद्दों के साथ बारहवीं की परीक्षा को लेकर भी चर्चा हुई थी, लेकिन सीबीएसई की बारहवीं बोर्ड के एग्जाम को लेकर कोई फैसला नहीं लिया गया था, जिसके बाद सीबीएसई से संबंध स्कूलों द्वारा ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट की योजना बनाई जा रही है, जिसके बाद यह टेस्ट उम्मीदवारों के स्कोर पर बेहतर क्लियरिटी लाने में मदद करेगा। Muzaffarpur के दो हज़ार से अधिक शिक्षकों के डॉक्यूमेंट की अब होगी जांच। Patna हाईकोर्ट के आदेश के बाद शिक्षकों के डॉक्यूमेंट की जांच Muzaffarpur सहित पूरे Bihar में चल रही है। इस दौरान कई शिक्षक फर्जी सर्टिफिकेट पर नौकरी करते पाए जाने के कारण बर्खास्त भी हो चुके हैं। कई शिक्षकों पर एफआईआर भी दर्ज हो चुकी है। हालांकि इस जांच में कई बार पेंच भी फंसा है। इसी बीच Muzaffarpur जिले के दो हजार से अधिक शिक्षकों के डॉक्यूमेंट की जाँच का शिक्षा विभाग ने आदेश जारी किया है। इन शिक्षकों का नाम राज्य शिक्षा निदेशालय को भेज दिया गया है। इनमें सबसे ज्यादा मीनापुर के नौ सौ अट्ठाईस शिक्षक है। वहीं मोतीपुर प्रखंड से भी एक शिक्षक का नाम प्रखंड से एक भी शिक्षक का नाम नहीं है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक रंजीत सिंह की तरफ से जारी किए गए आदेश के अनुसार सभी जिलों में वर्ष दो हज़ार छह से दो हज़ार पंद्रह तक नियोजित हुए शिक्षकों के नाम की मांग है। इन शिक्षकों के सभी डॉक्यूमेंट की जांच की जाएगी। चिपको आंदोलन के प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा के गुजर जाने पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने जताया शोक। चिपको आंदोलन के प्रणेता रह चुके सुंदरलाल बहुगुणा ने दुनिया को अलविदा कह दिया है, जिसके बाद मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने भी उनके गुजर जाने पर अपनी शोक संवेदना व्यक्त की है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि सुंदरलाल बहुगुणा जी प्रख्यात पर्यावरणविद थे, उनका गुजर जाना Bihar के लिए अपूर्णीय क्षति है। चिपको आंदोलन के कारण वो विश्व भर में वृक्ष मित्र के नाम से प्रसिद्ध हुए। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, सुंदरलाल बहुगुणा कई पुस्तकों की रचना कर चुके हैं। सुंदरलाल को कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों से सम्मानित भी किया गया है। इतना ही नहीं, भारत सरकार द्वारा उन्हें पद्मश्री, पद्म विभूषण, सरस्वती सम्मान सहित अन्य पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था। Bihar के पुलों के मरम्मत के लिए पॉलिसी हुई तैयार। Bihar के पुलों के मरम्मत के लिए पॉलिसी बनकर तैयार हो गई है। मिली जानकारी के अनुसार यह पॉलिसी लगभग पाँच हजार पुल की मरम्मत और रखरखाव के लिए तैयार की गई है। पथ निर्माण विभाग ने मेंटेनेंस पॉलिसी के ड्राफ्ट को तैयार कर लिया है, जिसमें वैसे पुल को चयनित किया गया है जो अलग अलग वर्षों में Bihar राज्य पुल निर्माण निगम और पथ निर्माण विभाग द्वारा करवाया गया था। हालांकि ध्यान रहे, पथ निर्माण विभाग की तरफ से जारी किए गए मेंटेनेंस पॉलिसी में ग्रामीण कार्य विभाग की सड़कों पर बने पुल शामिल नहीं किए गए हैं। आपको बता दें, मेंटेनेंस पॉलिसी में इस बात का प्रावधान किया गया है कि पुलों की लंबाई और उम्र के हिसाब से उनके रखरखाव की जिम्मेदारी तय होगी। यह व्यवस्था की जा रही है कि अपेक्षाकृत छोटे पुलों का एक पैकेज बनकर उसके रखरखाव का जिम्मा Bihar राज्य पुल निर्माण निगम को दे दिया जाए।
राजीव गांधी की पुण्यतिथि पर कांग्रेस मुख्यालय में श्रद्धांजलि सभा का हुआ आयोजन। बीते दिन राजीव गांधी की पुण्यतिथि कांग्रेस मुख्यालय में मनाई गई, जहां पर श्रद्धांजलि सभा का आयोजन करवाया गया था। इस मौके पर दर्जनों कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने कोविड 19 के सुरक्षा नियमों का पालन करते हुए उनके तैल चित्र पर पुष्प अर्पित कर नमन किया। राहत सामग्री लेकर सदर अस्पताल khagaria पहुंचा, जहां जरूरतमंद पीड़ितों को सैनिटाइजर, फल, दवा और भोजन आदि वितरण किया गया। इस मौके पर जिलाध्यक्ष गुड्डू पासवान ने कहा कि आज अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी एवं Bihar प्रदेश कांग्रेस कमेटी के निर्देशानुसार पूरे देश में राजीव गांधी जी की पुण्यतिथि बलिदान दिवस के रूप में मनाई जा रही है। डीआरडीओ ने बनाई सस्ती कोविड एंटीबॉडी परीक्षण किट। कोविड 19 मरीजों के बेहतर इलाज के लिए डीआरडीओ ने सस्ती कोविड 19 एंटीबॉडी परीक्षण किट का निर्माण किया है। डीआरडीओ की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार डिपको वैन नाम की इस नई किट से व्यक्ति के शरीर में कोविड एंटीबॉडी क्षमता की मौजूदगी का परीक्षण किया जा सकता है। Drugs controller general of India ने डिपको वैन किट को परीक्षण के लिए व्यापक पैमाने पर इस्तेमाल की मंजूरी दे दी है और अब यह जल्द ही बाजार में उपलब्ध हो जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार मात्र पचहत्तर रुपए में अब आपको आपके टेस्ट का परिणाम आसानी से मिल जाएगा। Patna हाईकोर्ट ने ईएसआईसी अस्पताल का मांगा पूरा ब्यौरा। Patna हाईकोर्ट ने बीते दिन जनहित याचिका की सुनवाई करते हुए एसआईसी अस्पताल के पूरे ब्यौरे की मांग की है, जिसके तहत चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने राज्य सरकार के नोडल अधिकारी से अस्पताल में उपलब्ध सुविधाओं की जानकारी देने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने उन्हें अस्पताल में मौजूदा डॉक्टर, स्टाफ, ऑक्सीजन, दवाओं और अन्य सुविधाओं पर पूरा ब्यौरा तलब किया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि ईएसआईसी अस्पताल की तरफ से हल्फनामा दायर कर बताया गया कि कोरोना मरीज के इलाज के लिए अस्पताल में सुविधाओं की कमी है, जिसके बाद अगली सुनवाई पच्चीस मई को निर्धारित की गई है। आयुष मंत्रालय ने जारी किया अपना हेल्पलाइन नंबर। आयुष मंत्रालय ने हाल ही में अपना हेल्पलाइन नंबर जारी किया है, जिसके तहत अब आप भी एक चार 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 तीन पर कॉल करके कोविड नाइन्टीन से संबंधित सारी जानकारी आसानी से ले सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, यह नंबर टोल फ्री है। आयुष मंत्रालय की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार कोरोना परामर्श हेल्पलाइन नंबर सप्ताह में सभी दिनों में सुबह छह बजे से आधी रात तक पूरे भारत में उपलब्ध रहेगा। हेल्पलाइन जारी करते हुए मंत्रालय ने बताया कि आयुष की विभिन्न धाराओं जैसे आयुर्वेद, होम्योपैथी, योग, प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी और सिद्ध के विशेषज्ञ आम जनता के प्रश्नों के समाधान के लिए इस नंबर पर विशेषज्ञ हमेशा उपलब्ध होंगे। जिला प्रशासन ने राज्यों के सामुदायिक किचन की सुविधाओं में इजाफा किया है। जिला प्रशासन ने राज्य के सामुदायिक किचन की सुविधाओं में किया इजाफा। जिला प्रशासन ने राज्य के अलग अलग जगहों पर चलाए जा रहे सामुदायिक किचन की सुविधाओं में इजाफा करने का ऐलान कर दिया है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar के निर्देश के बाद जिला प्रशासन भी अब हरकत में आ गई है, जिसके बाद एक महत्वपूर्ण कदम के तहत सामुदायिक किचन के सहारा रहने वाले माताओं और उनके बच्चों के लिए सरकारी निर्देश पर दूध की व्यवस्था की गई है। आपको बता दें, कोरोना संक्रमण में मरीजों के साथ इलाज के लिए राजधानी आने वाली मरीजों और उनके परिजनों को खाने पीने की वस्तुओं के लिए परेशानी हो रही थी। लॉकडाउन घोषणा से पहले सरकार ने प्रत्येक जिले में सामुदायिक किचन संचालन का निर्देश दिया था।
Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की बहू की हुई राजनीति में एंट्री। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य के बाद जीतन राम मांझी की बहू की राजनीति में एंट्री हो गई है। पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की बहू दीपा मांझी की एंट्री लालू यादव की बेटी रोहिणी आचार्य को जवाब देने के साथ हुई। इसके तहत दीपा मांझी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा कि Bihar में एक और बेटी इंसाफ मांग रही है, जिसकी जिंदगी लालू परिवार ने बर्बाद कर दी है। क्या गलती थी ऐश्वर्या की जो तुम सबने मिलकर उसे जलील किया, मारा पीटा। जब अपने घर शीशे के बने हो तो दूसरों के घर पे पत्थर नहीं मारा करते। जिसके बाद एक बार फिर से राजनीतिक उठापटक राजद और एनडीए के बीच में होती नजर आ रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री अश्विनी चौबे ने कई राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ किया संवाद। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री अश्विनी चौबे ने बीते दिन विभिन्न राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ संवाद किया, जहां उन्होंने Covid-19 के बढ़ते मामलों के बीच ब्लैक फंगस के मामलों को लेकर कई जरूरी दिशा निर्देश दिए, जिसके तहत उन्होंने कहा कि ब्लैक फंगस के उपचार, रोकथाम एवं जागरूकता के लिए मंत्रालय स्तर पर व्यापक कदम उठाए गए हैं। आईसीएमआर ने भी गाइडलाइन जारी की है। मंत्रालय ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे के तहत म्यूकोमाइकोसिस को महामारी घोषित करने का आग्रह किया है। आपको बता दें कि स्वास्थ्य मंत्रियों से संवाद के क्रम में हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, गोवा एवं केंद्र शासित प्रदेश के राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ Covid-19 की मौजूदा स्थिति एवं टीकाकरण पर आयोजित वर्चुअल बैठक में Patna में सम्मिलित हुए। लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य का ट्विटर अकाउंट हुआ ब्लॉक। लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य कुछ दिनों पहले राजनीति में सक्रिय हुई थी, लेकिन उनके राजनीति में कदम रखते ही उनके ट्विटर अकाउंट को ब्लॉक कर दिया गया, जिसकी जानकारी ट्विटर ने रोहिणी आचार्य को मेल करके दी। मिली जानकारी के अनुसार सुशील कुमार मोदी की तरफ से दर्ज की गई शिकायत के बाद यह कदम उठाया गया है, जिसके बाद रोहिणी आचार्य ने इस मुद्दे पर अपना बयान जारी करते हुए कहा कि क्या अचीवमेंट है, अगर यह फुर्ती अस्पताल बनाने, एम्बुलेंस, ऑक्सीजन सप्लाई, दवा सप्लाई में दिखाते तो Bihar भी वाहवाही करता। आपकी अपनी नाकामियों पैतरेबाजी करके महामारी के इस विपदा में मुद्दे से भटका रहे हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। आज ही के दिन बछेंद्री पाल उन्नीस सौ चौरासी में दुनिया को सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बनी। दलाई लामा ने 2001 में तिब्बत की आजादी की मांग छोड़ी। भारतीय गणितज्ञ श्रीनिवास वर्धन को 2007 में नॉर्वे का अबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। धार्मिक और सामाजिक विकास के क्षेत्र में सबसे अग्रणी राजा राममोहन रॉय का जन्म सत्रह सौ चौहत्तर में हुआ। हिंदी और रूसी साहित्य के आधुनिक सेतु निर्माताओं में से एक मदन लाल मधु का जन्म उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ। जम्मू कश्मीर की पूर्व सीएम महबूबा मुफ्ती का जन्म उन्नीस सौ उनसठ में आज ही के दिन हुआ था। ग्रेग चैपल ने राहुल द्रविड़ और भारतीय टीम को लेकर किया बड़ा खुलासा। भारतीय टीम के पूर्व कोच रह चुके ग्रेग चैपल ने राहुल द्रविड़ और भारतीय टीम को लेकर हाल ही में बड़ा खुलासा किया है, जिसके तहत उन्होंने क्रिकेट लाइफ स्टोरीज पॉडकास्ट पर बातचीत करते हुए कहा कि राहुल द्रविड़ के पास टीम इंडिया को दुनिया की बेस्ट टीम बनाने का विजन था, लेकिन टीम के दूसरे सीनियर खिलाड़ियों से उनके विचार नहीं मिलते थे। द्रविड़ ने सचमुच भारत को दुनिया की बेस्ट टीम बनाने को लेकर काफी कोशिश की थी, लेकिन टीम में उस वक्त सब एक जैसा नहीं सोचते थे। खिलाड़ियों का ध्यान टीम में बने रहने और बाकी सब चीजों पर ज्यादा रहता था। कुछ सीनियर खिलाड़ियों ने विरोध किया क्योंकि उनमें से कई खिलाड़ियों का करियर समाप्त होने वाला था।
अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 21 मई को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम छियालीस हजार रुपए था, वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम सैंतालीस हजार रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो इकहत्तर हजार दो सौ रुपए था। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत चौरानवे दशमलव पांच तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल अट्ठासी दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर था। अब ट्विटर के ब्लू टिक के लिए आप कर सकेंगे आवेदन। अगर आप भी ट्विटर यूजर हैं तो आप भी ब्लू टिक के लिए आसानी से आवेदन कर सकते हैं, जिसके तहत कंपनी ने एक बार फिर अपना वेरिफिकेशन एप्लीकेशन प्रोसेस शुरू करने की घोषणा की है। इसके जरिए यूजर ब्लू टिक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि कंपनी के अनुसार केवल उन्हीं यूजर को ये ब्लू टिक मिलेगा जिनकी एप्लीकेशन उनके तय किए गए नियमों को पूरा करती हो। ट्विटर ने अपने इस फीचर को साल दो हज़ार सत्रह में बंद किया था। नए नियमों के अनुसार आवेदन करने वाले यूजर का अकाउंट पिछले छह महीने के दौरान एक्टिव होना चाहिए। ट्विटर ने साथ ही कार्यक्षेत्र को भी आवेदन का आधार बनाया है। नए नियमों में सरकार, कंपनियों, ब्रांड एवं संगठन, न्यूज ऑर्गेनाइजेशन एवं पत्रकार, मनोरंजन, स्पोर्ट्स एवं गेमिंग एक्टिविस्ट के अलावा सोशल मीडिया पर प्रभावी लोगों को शामिल किया गया है। Bihar के कई ट्रेनें हुई रद्द। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। रेलवे ने अपनी तरफ से जानकारी साझा करते हुए Bihar के ट्रेनों को रद्द करने की बात कही है। रेलवे की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार यात्रियों की कमी को देखते हुए यह फैसला लिया गया है, जिसके तहत रेलवे ने 16 जोड़ी एक्सप्रेस और पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन रद्द करने का फैसला किया है। रेलवे की तरफ से जानकारी दी गई है कि सोलह जोड़ी स्पेशल और पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का परिचालन अब तेईस मई से अगले आदेश तक रद्द रहेगा। इनमें special mail express, special express और पैसेंजर ट्रेनें शामिल हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है प्रमोद कुमार, रवि कुमार, सूरज कुमार, प्रहलाद कुमार, विकी कुमार, कुमार रवि, मोहम्मद इस्माइल, साजिया नवीन, मुस्कान कुमारी, तुलसी कुमारी, धर्मेंद्र कुमार, सोनू कुमार, धनंजय सिंह, धीरेन्द्र सिंह। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार Covid-19 के मामलों में आ रही गिरावट को देखते हुए Bihar में लॉकडाउन में ढील देनी चाहिए या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।